हलो फ्रेंड्स यदि आपको प्रेगनेंसी है तो आपके दिमाग में एक सवाल जरूर आता होगा कि मुझे सुबह उठके क्या खायना चाहिए क्योंकि सुबह सुबह नौजिया, वॉमिटेंग, जी मिशलाना और जी खराब रहना और कुछ खाने की इच्छा नहीं होना यह बहुत ही कॉमन समस्य है प्रेगनेंसी में जो हर लीडी फेस करती है और उसी टैम यह सला होती है कि आपको यह भी खाना चाहिए वो भी खाना चाहिए बड़ा कंफ्यूजन हो जयाता दिमाग में कि आकर मुझे क्या खाना है क्या नहीं खाना और सुबह सुबह उठकर मेरा जी खराब नहीं और जिसे मैं आराम से खाबी सको तो मैं डॉक्टर सुशिलास नहीं कैने क्लोजिस और अप्सटेशन डायरेक्टर जयाप परदूर्बीन होस्पितल आज आपको यही बताने जा रही हूं कि सुबह सुबह उठकर आप प्रेगनेंसी में क्या खा सकते तो सबसे पहली जो सला जब प्रेगनेंसी डाइग्नोस होती है तब यही कहा जाता है कि आप बिस्तर के पास में ही बिस्किट का पैकेट रख लीजे मीठे बिस्किट हो नमकीन नहीं और उठने से पहले ही आप बिस्किट खा लीजे जिससे कि आपको वामिटिंग होने के चांस काफी कम हो जाते हैं क्योंकि दिन पर से आप खाली पेट रहते हैं थोड़ा एसिड पेट में बनता है जिसके कारण गेस्ट्राइटिस होता है या रैचिंग होती है और एक प्रेगनेंसी में हार्मोस का लेवल भी ज़्यादा होता है जिससे कि नौजिया बना रहता और कुछ खाने की इच्छा नहीं होती है लेकिन जनरली बिसकेट आराम से खाये जाते हैं बिसकेट का ब्रैंड जो भी आपको पसंद वो खा सकते हैं लेकिन मीठे वाले जो ग्लुकोज बिसकेट होते है उसमें ग्लुकोज भी होता है तो डेफिनिटली वो आपको करता है सुबह सुबह बहुत सारी लेडिस को चाई पीने की आदत होती है लेकिन जैसे ही आप खाली पेट चाई पीएंगे तो आपको गेस्ट्राइटिस जादा होगा यानि की एसिडिटी बढ़ जाएगी इसलिए सुबह सुबह खाली पेट चाई और कॉफी पीने की सला नहीं दी जाती है आपको बहुत ज़्यादा है कि चाई पीनी ही है तो आप चाई के साथ टोस्ट ले सकते हैं बिस्किट ले सकती है या कुछ और मठरी टाइप की चीज़ आप ले सकती है जिससे कि चाई का जो एसिडिटी वाला एफेक्ट है वो थोड़ा सा कम किया जा सक चाय में जो tea leaves होती हो थोड़ी कम डालिये ताकि आराम से soft चाय आप बना की पीजिए और coffee भी अगर पीती है तो थोड़े hard coffee ना लेकि soft या light coffee पीजिए इसके अलावा सुबर सुबर अगर आप उठके थोड़ा सा पानी पीती है जो कि थोड़ा गुन-गुना हो सकता है तो व अगर अगर आप अच्छे से 2-3 ग्लास पानी भी पी सकती है अगर आप comfortably पी सकती है तो अगर दो ग्लास तीन ग्लास नहीं पीजाए तो अटलिस वन ग्लास या half in half in glass तो आप पी ही सकती है इसके अलावा अप रात को बादाम भिको के रख सकती है जो सुबर उठके आप 5- शे बदाम खा सकती है क्योंकि भीगे वे बदाम बे बहुत फाइदा करते हैं और प्रेगनेंसिय में रुटेनली बदाम खाने के सलह दी जाती है तो बदाम सकती है और भी ड्राइ फुट अक करोड है काजू है यह भी आप आराम से खा सकती है तो सुबह-सुबह आप चाय अब अगर आपको फूट्स खाने हैं तो आप कौन से फूट्स खाईए तो फूट्स के लिए जनली ये कहा जाता है कि अब जो फ्रिज में रखे वे फूट्स है वो ना खाएं क्योंकि ठंडे फल खाने से आपको खांसे जुकाम हो सकता तभी खराब हो सकती है इसलिए जब आपको फूट्स खाने होते हैं दूसरा आपको खटे फल सुबह सुबह खाली पिट नहीं खाने होते हैं क्योंकि खटे फल में ऐसीड होता है जो एसीडी को बढ़ावा दे सकते हैं तो आप बाद में 9-10 वजे के आसपास जब नॉमल टेंपरेचर पर फल आ जाता है तो आ जो कोल्ड स्टोरेज के फूट्स आते हैं वो नहीं लेने हैं इसके लिए पकच्छा पपीता नहीं लेना है कच्छे फलों के साथ ही आपको कच्छा मांस और कच्छा अंडा भी नहीं खाना होता है क्योंकि यह थोड़ा सापको नुकसान कर सकते हैं और जब जो भी बनता है घर में वो आप खा सकती है मिर्श मसाला कम डालने की सलहा दी जाती क्योंकि प्रेग्नेंसी में थोड़ा एसेडिटी का प्रॉब्लम ज्यादा रहता है और अगर आपको बहुत जादा नौजिय वामिटिंग रहता है और एसेडिटी भी ज्यादा रहती है तो कम करने के लिए मेडिसीन दी जाती है well i बहुत नहीं अई प्रॉब्लम काफी हट तक कम हो जाएगा आराम और नौब भी आपको सुबह खाना है वो खा सकती है इसके लाव आपको सुबह सुबह खाने के सलाह बिलकुल नहीं दी जाती है दूध आप ले सकती है लेकिन दूध को अच्छे से उबाल कर लीजिए ताकि इंफेक्शन के चांसस कम हो जाए और भी अगर आपके से रिलेटेट खाने पीने से रिलेटेटर सवाल है ताप कमेंट बॉक्स में लिखके हमने पूस सकती है हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जैनकारी के साथ तब तक नमस्कार